Hello student, welcome back to my YouTube channel Shivam Study Knowledge. My dear student, आज के इस video में class 12 economics के 38 महत्वपूर्ण टॉपिक आज के इस video में हम आपको बताने वाले हैं। ये सारे टॉपिक इंपॉर्टेंट है, तैयार कर लो, 100% आपके board में पूछा जाएगा। इस बार हमारा जो टारगेट है हर एक बच्चे को 95% दिलाना है। चैनल पर आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा सभी सब्जेक्ट की तैयारी में आप अभी से लग जाइए। चैनल को जरूर चेकआउट कीजिएगा, नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ पर देखिए हम टॉपिक के सारे Important Topics के बारे में बात करेंगे। ये Part-1 का वीडियो है, क्या है Part-1 का वीडियो है। इसके बाद में हमारा Part-2 का वीडियो आएगा जिसमें हम आपके हर एक चैप्टर के Important Topics को बताएंगे। तो फिलहाल देखिए Part-1 का जो सबसे फर्स्ट चैप्टर का प्रश्न आया हुआ है, सबसे फर्स्ट टॉपिक है अर्थव्यवस्था का उत्पादन संभावना। क्या है अर्थव्यवस्था का उत्पादन संभावना। फिर यहाँ पर कॉमा लगा है, देखिए सकारात्मक तथा आदर्शात्मक अर्थशास्त्र और बाजार क्या है, तंत्र क्या है। तो एक प्रकार से इनका आपको परिभाषा बताना है सभी चीज़ें का। देखिए कॉमा लगा हुआ है, आगे देख सकते हैं, इनमें आपको क्या है परिभाषा इसका बताना है। ये अति लघु उत्तरीय का प्रश्न है, याद रखिएगा। इसमें तीन टाइप के प्रश्न हम आपको बताएंगे, अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। ये तीनों टाइप के प्रश्न इसमें शामिल है टॉपिक में। देखिए दूसरा जो टॉपिक है आपका क्या है, व्यष्टि अर्थशास्त्र से आप क्या समझते हैं। जो आपका व्यष्टि अर्थशास्त्र है इससे आप क्या समझते हैं, इसके विषय क्षेत्र के बारे में बताइए कि विषय अर्थशास्त्र से इसका आप क्या समझते हैं, इसका जो विषय क्षेत्र इसका आपको वर्णन करना पड़ेगा। तीसरा जो टॉपिक है देखिए क्या है, ये सारे टॉपिक इंपॉर्टेंट है, इसको आप लिखना चाहे तो लिख भी सकते हैं स्टूडेंट। और यदि आप इसको पीडीएफ चाहना, पा, पाना चाहते हैं स्टूडेंट, क्या है इसका जो पीडीएफ में आप लेना चाहते हैं, यदि आप पाना चाहते हैं फ्री में, तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, मैं वीडियो में ही बताऊंगा कि पीडीएफ आपको कैसे मिलेगा। तीसरा जो टॉपिक है आपका, क्या उत्पादन करें, कैसे उत्पादन करें और किसके लिए उत्पादन करें। ये जो तीनों क्वेश्चन है आपके स्टूडेंट, ये अलग अलग है। जैसे एक क्वेश्चन है कि एक उदाहरण की सहायता से क्या उत्पादन किया जाए, इस समस्या का वर्णन कीजिए। दूसरा जो आपका हो जाएगा कि कैसे उत्पादन किया जाए, इस समस्या की व्याख्या कीजिए। और तीसरा है कि किसके लिए उत्पादन की जाए, इसका समस्या जो ये समस्या है इसके उपयुक्त उदाहरण की सहायता से हमें समझाइए। तो ये तीनों क्वेश्चन कॉमा के साथ में लगा है, आप देख सकते हैं, ये अलग-अलग है, इनके बारे में आपको समझाना पड़ेगा एग्जामिनर को। तीनों प्रश्न का अलग-अलग क्वेश्चन आ सकता है, तो इसको तैयार कर लीजिएगा। और जो इसका आंसर है क्वेश्चन बैंक नहीं तो आपको बुक में देखने को मिल जाएगा। चौथा देखिए क्या है, चौथा जो टॉपिक है अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्याएं क्या है। जो आपका अर्थव्यवस्था है इसकी जो केंद्रीय समस्या है इसके बारे में आपको इसका आंसर देना है। अगला है उत्पादन, जो उत्पादन, उत्पादन की उत्पादन, देखिए उत्पादन संभावना वक्र की परिभाषा या उत्पादन संभावना वक्र, यहाँ पर देखिए ये लग चुका है उत्पादन, ये गलत है, ये नहीं है।
क्या है, उत्पादन, यहाँ पर देखिए उत्पादन संभावना वक्र की परिभाषा दीजिए और समझाइए कि बाएं और दाहिने नीचे और क्या है ढलवा क्यों होता है, इसके बारे में आपको बताना है। छः नंबर आपका टॉपिक है केंद्रीयकृत योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था तथा बाजार अर्थव्यवस्था के भेद के बारे में बताइए। ये सारा जो Important टॉपिक है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट। और खासकर हमने एक इकोनॉमिक्स का 92 टॉपिक बताया था जिसमें हमने पूरे बुक से, यानी जो आपका बुक है एन सी ई आर टी का, उससे हम Important टॉपिक बताया था, उसको आप तैयार कर लीजिएगा। ये क्वेश्चन बैंक से सारे Important टॉपिक है, क्वेश्चन बैंक से रिलेटेड। सात नंबर टॉपिक है आपका क्या है, अर्थव्यवस्था की केंद्रीय क्या है तीन समस्याएं क्या है इसके बारे में बताइए। जो आपका अर्थव्यवस्था है इसके केंद्रीय तीन समस्याओं के बारे में बताना है कि भैया ये तीन समस्याएं इस प्रकार से है। अब इसमें अथवा भी लगकर पूछा जा सकता है स्टूडेंट, जो सातवां टॉपिक है कि किसी अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्याएं क्या हो सकती है। उसके बाद में क्या केंद्रीय अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्याएं क्या है, निम्न प्रकार से बताइए, समस्याएं क्यों उत्पन्न होती है। यानी जो क्वेश्चन है आपका अथवा लगकर घुमा फिरा कर पूछा जाएगा, क्या है घुमा फिरा कर आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा, लेकिन जो इसका आंसर आप देंगे वही सारे में इसका आंसर आप लग जाएगा और आपको अच्छा खासा नंबर जो मिल जाएगा, यानी छः नंबर है इसमें छः नंबर आपको दे दिया जाएगा। ये अर्थशास्त्र का है तो आपको इसी तरीके से मिलेगा। आठवां जो है देखिए क्या है, अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्याएं के बारे में हमने बता दिया है। अब हमारा आ चुका है बजट रेखा। देखिए क्या है, अति लघु उत्तरीय के प्रश्न ये सारे हैं, ये यहाँ पर देख सकते हैं, ये सारे प्रश्न आपके अति लघु उत्तरीय के हैं। जैसे बजट रेखा क्या है, बजट रेखा के बारे में परिभाषा दीजिए। बाग किसे कहते हैं, बाग वक्र किसे कहते हैं, बाजार मांग क्या है, बाग की लोच किसे कहते हैं, बाग लोचदार क्या है, बाग के नियम के बारे में बताइए, गिफिर वस्तुओं के संदर्भ को समझाइए, उपयोगिता किसे कहते हैं और स्थानापन्न वस्तुएं और पूरक वस्तुएं क्या है, आदि सारे क्वेश्चन, यानी बहुत सारे क्वेश्चन इसमें तो आदि करके हमने लगा दिया। यानी जो जितने भी आपके इस चैप्टर, यानी जो सेकंड चैप्टर है आपका क्या है, उपभोक्ता के व्यवहार का सिद्धांत, इस चैप्टर के जितने भी प्रश्न बनते हैं इसको आपको सारे तैयार कर लेना है अति लघु उत्तरीय के। याद रखिएगा अति लघु उत्तरीय के जितने भी प्रश्न बनते हैं सारे को तैयार कर लीजिए। उसके बाद देखिए अगला टॉपिक देखिए नाइन्थ नंबर, मांग के निर्धारकों की व्याख्या कीजिए। जो मांग है इसके निर्धारकों की आपको व्याख्या करना है। दस नंबर जो आपका टॉपिक है, बजट रेखा की परिभाषा दीजिए, ये दाईं ओर कब खिसक जाती है। जो आपका बजट रेखा है इसकी आपको परिभाषा देना है कि भैया ये दाईं ओर क्यों खिसक जाती है। ग्यारह नंबर आपका टॉपिक है, सामान्य वस्तुओं तथा निकृष्ट वस्तुओं के बीच में अंतर आपको बताना है कि सामान्य वस्तुएं क्या है और निकृष्ट वस्तुएं क्या है, इसके बीच में आपको क्या है बेसिकली इसका अंतर डिफरेंस बताना है दोनों में। बारह नंबर आपका टॉपिक है, बाघ वक्र और क्या है, बाघ वक्र जो है दाई ओर खिसकने एवं बाई ओर खिसकने के कोई तीन कारण आपको बताना है। बेसिकली तीन कारण आप बता दीजिए, इसका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। तेरह नंबर आपका टॉपिक है अनिधिमान वक्र की परिभाषा दीजिए। जो आपका अनिधिमान वक्र है इसकी आपको परिभाषा देना है और वक्रों की विशेषताएं भी आपको बतानी है तेरह नंबर टॉपिक में, इसको भी आप तैयार कर लीजिएगा स्टूडेंट। देखिए जल्दी जल्दी मैं सारे क्वेश्चंस को बता रहा हूँ, सारे क्वेश्चंस को प्लीज़ आप वीडियो को रोक कर भी लिख सकते हैं, लिखना चाहे। देखिए चौदह नंबर टॉपिक देखिए क्या है, सीमांत प्रतिस्थापन प्रतिस्थापन दर की परिभाषा दीजिए, समझाइए कि ये अनिर्माण वक्र उत्तल क्या है। यहाँ पर देखिए उत्तल क्यों होता है, ये बात इसके बारे में बता रहा है आपको। पंद्रह नंबर आपका टॉपिक है एक क्या है, एक दिष्ट अधिमान से क्या अभिप्राय है। जो एक दिष्ट अधिमान है इससे आपका अभिप्राय क्या है, इसके बारे में भी आपको बताना है कि ये अभिप्राय इसके बारे में है। यानी याद रखिएगा स्टूडेंट, तीन टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं इसमें तीनों टाइप के हम क्वेश्चन बता देंगे, और यदि आप स्टूडेंट इनमें से कोई भी टॉपिक यदि आप छोड़ देते हैं तो आपको फेल भी हो सकते हैं। सॉरी मैं बता दूँ आपको, फेल भी आप हो सकते हैं और ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, तो फेल नहीं होना चाहते, काफ़ी अच्छा अंक लाना चाहते तो सारे टॉपिक को तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि बाद में आप कमेंट करेंगे कि सर जो आपने बताया था वो आया नहीं। तो टॉपिक को भैया जब आप तैयार ही नहीं करेंगे, इसका आंसर आप पढ़कर जाएंगे नहीं, तो बाद में आप पछताएंगे, तो वहाँ पर हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। तो मैं जितने भी टॉपिक बता रहा हूँ उसको आप तैयार कर लीजिए, और मैं जितने भी क्वेश्चन आपके इकोनॉमिक्स से रिलेटेड ला रहा हूँ उसको आप तैयार कर लीजिए। सोलह नंबर आपके टॉपिक है चित्र की सहायता से मांग के नियम का आपको व्याख्या करना है कि भैया इस चित्र की सहायता से हमें मांग का नियम इस प्रकार से बताना है। सत्रह नंबर आपका टॉपिक क्या पूछा गया है, यहाँ पर देखिए, तटस्थता वक्र विश्लेषण के प्रयोग द्वारा उपभोक्ता संतुलन कैसे होता है समझाइए। जो उपभोक्ता संतुलन है ये कैसे होता है आपको समझाना है इस पर। अट्ठारह नंबर आपका टॉपिक है, काफ़ी स्टूडेंट इस वीडियो के लिए डिमांड कर रहे थे स्टूडेंट, तो हमने बनाया है, तो इसको देख सकते हैं। और पीडीएफ आपको कैसा मिलेगा मैं आपको बता दूं, पीडीएफ के लिए आपको करना क्या है, टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है, क्या है जो आपका टेलीग्राम चैनल है यदि आपने उसको नहीं ज्वाइन किया है तो प्लीज़ जाइए उसको ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ पर वो पीडीएफ में अपलोड कर दूंगा, वीडियो के साथ में पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा, फ्री में जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पर स्टूडेंट कोई भी आपको कुछ भी नहीं देख रहा है। अट्ठारह नंबर टॉपिक है बजट सेट एवं बजट रेखा क्या है, इसके बारे में बताइए कि बजट सेट और बजट रेखा ये है, इसका आपको अभिप्राय दे रहा है, क्या है इसका आपको अभिप्राय दे रहा है, या अभिप्राय क्या है कि रेखा क्या है, इसके बारे में आपको अभिप्राय बताना है। अट्ठारह नंबर भी टॉपिक हमारा हो चुका है।
उन्नीस नंबर टॉपिक देखिए क्या है, कुल लागत अभिप्राय, फिर ह्रासमान पैमाने, सीमांत उत्पाद, पैमाने का प्रतिफल, उसके बाद में क्या है, काब डगलस उत्पादन, काब डगलस उत्पादन ये क्या है। तो ये सारे जी चीज़ें जो है ये आपके अति लघुत्तरीय से रिलेटेड है। कॉमा लगा है, आप देख सकते हैं। वीडियो को रोक कर भी सारे क्वेश्चंस को आप क्वेश्चन बैंक में मिलाना चाहे तो मिला सकते हैं, टिक लगाकर बाद में याद कर लीजिएगा, वहाँ पर आपका कोई नहीं है। वीडियो को रोक कर भी लिख सकते हैं, लिखना चाहे, नहीं तो आप टिक लगाना चाहे तो निकाल सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखिए बीस नंबर टॉपिक क्या है, अल्पकाल तथा दीर्घकाल की संकल्पनाओं के बारे में बताइए कि ये अल्पकाल है तथा दीर्घकाल इस तरह से है। इक्कीस नंबर आपका टॉपिक है, औसत उत्पाद एपी तथा सीमांत उत्पाद एमपी के संबंध का सचित्र, यानी चित्र के द्वारा आपको समझाना है कि भैया ये क्या होता है। फिलहाल इसका जो क्वेश्चन का आंसर हमने बता रखा है, यदि आपने मैराथन वाला वीडियो देखा होगा या महातांडव क्लास देखा होगा तो आपको पता होगा। बाईस नंबर जो आपका टॉपिक है क्या है, सीमांत लागत का अर्थ समझाइए कि सीमांत लागत होता क्या है, एक्चुअली सीमांत लागत किसे कहते हैं। तेईस नंबर टॉपिक है आपका क्या है, पैमाने के प्रतिफल से आप क्या समझते हैं इसके बारे में बताइए कि पैमाने का प्रतिफल ये होता है, पैमाने का प्रतिफल क्या होता है इसके बारे में भी आपको बताना है। चौबीस नंबर आपका टॉपिक है, कुल लागत किसे कहते हैं, अल्पकालीन कुल स्थिर लागत तथा कुल परिवर्ती लागत की चित्र की सहायता से व्याख्या कीजिए। देखिए काफ़ी स्टूडेंट को जो क्वेश्चन है एक थोड़ा बड़ा लग रहा होगा, लेकिन इसका आंसर भी आपको थोड़े बड़े में देना होगा, क्योंकि जो क्वेश्चन है आपका शायद छः या दस नंबर के लायक भी हो, जो कि दस नंबर का लायक होगा तब आपको आंसर दो से से तीन सौ शब्दों में आपको लिखना पड़ेगा, और यदि आपका लघु होगा तो सौ से डेढ़ सौ शब्दों में। पच्चीस नंबर टॉपिक है आपका क्या है, उत्पादन फलन क्या है, अल्पकालीन तथा दीर्घकालीन उत्पादन फलन में भेद कीजिए। देखिए जो हमारी वॉइस है वो थोड़ी फास्ट है स्टूडेंट, और वॉइस को आप इग्नोर कीजिए, वीडियो को आप देखिए, इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और मैं फास्ट जल्दी जल्दी बोल रहा हूँ तो वीडियो को आप रोक कर भी क्या है क्वेश्चन को लिखना चाहे तो लिख सकते हैं, टिक लगा लीजिए। देखिए सारे क्वेश्चंस को लिखने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है, एक एक वीडियो को रिसर्च करने में हमें लगभग तीन से चार दिन निकल जाता है कि कौन सा वीडियो बनाया, कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कौन से क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आ सकते हैं। तो इसी बात पर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हम ऐसे ही वीडियो लाते रहते हैं। छब्बीस नंबर टॉपिक है आपका, दीर्घकालीन लागत से आप क्या समझते हैं, दीर्घकालीन जो लागत है इससे आप क्या समझते हैं इसके बारे में भी आपको बताना है। सत्ताईस नंबर टॉपिक है आपका, पूर्ण प्रतियोगिता या औसत संप्राप्ति बाजार के बारे में बताइए, पूर्ण सारणी के बताइए, दीर्घकाल में एक फर्म क्या है या आदि, यही बहुत सारे जो क्वेश्चन है इसमें इंक्लूड है, इसको आप देख लीजिए, तैयार कर लीजिएगा।
उसके बाद में देखिए अट्ठाईस नंबर, देखिए अट्ठाईस नंबर आपका जो प्रश्न है ये क्या पूछा गया है कि पूर्ण प्रति क्या है, पूर्ण प्रतिस्पर्धा क्या है, पूर्ण प्रतिस्पर्धा में कीमत का निर्धारण कैसे होता है, इसके बारे में बताइए कि भैया पूर्ण प्रतिस्पर्धा ये है, इसमें पूर्ण प्रतिस्पर्धा में जो है आपकी कीमत का निर्धारण ऐसे ऐसे होता है। अगला जो क्वेश्चन है ये देखिए उनतीस नंबर आपका क्वेश्चन है, सामान्य लाभ तथा लाभ अलाभ बिंदु को समझाइए। सामान्य लाभ तथा लाभ जो अलाभ बिंदु है इसको आपको समझाना है। तीस नंबर आपका टॉपिक है, लाभ अधिकतमीकरण को परिभाषित कीजिए, इसके होने होने की आवश्यक शर्तें भी बताइए। वो तीस नंबर टॉपिक ये है। इकतीस नंबर टॉपिक आपका ये है कि किसी वस्तु की पूर्ति का क्या अर्थ है, एक सारणी तथा चित्र की सहायता से समझाइए आपको। ये इकतीस नंबर टॉपिक है, इसको भी आप तैयार कर लीजिएगा स्टूडेंट। और स्टूडेंट यदि आपके कोई भी डाउट्स है तो आप हमसे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, टेलीग्राम के बगल में ही होगा, वहाँ पर जाइए, हमें फॉलो कर लीजिए। और कोई भी डाउट्स है तो आप हमसे मैसेज से पूछ सकते हैं, हम सारे डाउट्स का आपका एक प्रकार से जवाब देते हैं स्टूडेंट। ये हमारी एक प्रकार से रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि सारे क्वेश्चन से बोर्ड से रिलेटेड जितने भी स्टूडेंट का डाउट्स है हम क्या क्लियर करते हैं। और कोई भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो उसके बारे में बताइए, जैसा कि इस टॉपिक के बारे में काफ़ी स्टूडेंट का कमेंट आया था हमें, तो हम आज का वीडियो बना रहे हैं। उसके बाद देखिए इकतीस नंबर टॉपिक कि किसी वस्तु की पूर्ति का क्या अर्थ है, एक सारणी तथा चित्र की सहायता से आपको इसको समझाना है इकतीस नंबर टॉपिक को। बत्तीस नंबर टॉपिक है आपका संतुलन मात्रा, संतुलन मात्रा, समर्थन कीमत, उच्चतम निर्धारित कीमत, श्रम क्या है, श्रम के लिए मांग वक्र, बाजार प्रवेश तथा क्या है बहिर्गमन, बहिर्गमन की मान्यता आदि सारे जो क्वेश्चन है यानी जो अति लघु उत्तरीय से रिलेटेड सारे को आपको तैयार करना है। तैंतीस नंबर टॉपिक है आपका क्या है, क्या होगा यदि बाजार में प्रचलित मूल्य है, जैसे कि ए है आपका संतुलन कीमत से अधिक, बी संतुलन कीमत से कम, तो यानी क्या होगा इसके बारे में बताइए कि प्रचलित मूल्य क्या है, इनके दोनों के बारे में आपको लिखना पड़ेगा थोड़े थोड़े। चौंतीस नंबर टॉपिक है आपका क्या है, काफ़ी की कीमत में परिवर्तन चाय की संतुलन कीमत को किस प्रकार प्रभावित करेगा, आरेख द्वारा संतुलन मात्रा पर प्रभाव को भी समझाइए। इसका क्वेश्चन का आंसर हमने बना दिया है, यदि आपने नहीं देखा है तो गूगल पर सॉरी यूट्यूब पर यूट्यूब पर आपको सर्च करना क्या है कि class 12 economics विस्तृत उत्तरीय प्रश्न बाईस Shivam Study Knowledge, आपको हमारा एक डेढ़ एक घंटे का वीडियो मिल जाएगा जिसमें हमने इस क्वेश्चन का आंसर पूर्ण रूप से दिया हुआ है। उसके बाद में देखिए पैंतीस नंबर क्वेश्चन, वस्तु पैंतीस नंबर टॉपिक कह लीजिए या क्वेश्चन कह लीजिए, वस्तु बाजार में तथा क्या है श्रम है ये, देखिए श्रम बाजार में मांग तथा पूर्ति वक्र किस प्रकार भिन्न होते हैं इसके बारे में बताइए कि बार मांग और जो पूर्ति वक्र है ये इस प्रकार से भिन्न होते हैं, इनके बारे में इसका आंसर दे रहा है। उसके बाद में देखिए यहाँ पर देखिए 36 नंबर टॉपिक क्या दिया हुआ है, क्या है, श्रम बाजार में मजदूरी निर्धारण सविस्तार समझाइए कि श्रम बाजार में मजदूरी निर्धारण इस तरह से होता है। आपको क्या करना है, इसका मजदूरी जो निर्धारण है आपको सविस्तार इसको आंसर देना है स्टूडेंट। इसका आपको पूर्ण रूप से इसकी जानकारी देनी है कि भैया ये इसका आंसर है, ये इस प्रकार से होता है। चलिए देखते हैं अगला टॉपिक क्या है। सारा टॉपिक जो इंपॉर्टेंट है वो सारे टॉपिक का हम आंसर आप लोगों को बता रहे हैं। यहाँ पर देखिए सैंतीस नंबर टॉपिक, सैंतीस नंबर टॉपिक है मांग तथा पूर्ति वक्रों में क्या है, शिफ्ट। ये देखिए शिफ्ट है, ये सवाल लगा है। शिफ्ट होने की प्रक्रिया में संतुलन कीमत तथा मात्रा पर पड़ने वाले प्रभावों को समझाइए। मात्रा में जो पड़ने वाले प्रभाव है इसको आपको समझाना है। थोड़ा बड़ा क्वेश्चन लग रहा होगा लेकिन इसका आंसर भी आपको जैसा कि हमने बताया था थोड़ा बड़े में इसका आंसर देना पड़ेगा। अड़तीस नंबर टॉपिक है आपका, बाजार संतुलन की व्याख्या कीजिए कि बाजार संतुलन होता क्या है, इसका आपको व्याख्या करना है। एन सी ई आर टी का सारा क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन 2019, 20, 21, 22 और 23 में पूछे गए, लगातार 5 सालों से पूछे आ रहे सारे क्वेश्चन है स्टूडेंट। और सारे क्वेश्चन का आंसर जैसा कि हमने बताया आपको कहाँ पर मिलेगा, क्वेश्चन बैंक में सारे क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा, वहाँ पर आप तैयार कर लीजिएगा। सारा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, चुनिंदा है और खासकर ये पार्ट वन का वीडियो है। पार्ट टू के वीडियो के लिए जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए स्टूडेंट, जितना ज़्यादा कमेंट आएगा वो भी वीडियो जल्द ही आएगा, क्योंकि जब पार्ट वन और पार्ट टू जब कंप्लीट होगा तब जाकर आपका ये बुक पूरा खत्म होगा टॉपिक से रिलेटेड। सारे Important Topics है, एक भी टॉपिक को मत छोड़िएगा, सारे का आंसर तैयार कर लीजिएगा स्टूडेंट। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में स्टूडेंट नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, पढ़ते रहिए, अच्छे से तैयारी करते रहिए।